हाँ जी दोस्तों कि दा मैं साइरस और आज का वीडियो है जिसमें हम बात करेंगे पिंपल्स और एक्ने के बारे में सिंपल से तीन स्टेप बताऊंगा किस तरह से आप इनको हमेशा के लिए क्योर कर सकते हैं क्या खाना है और क्या लगाना है उस पर भी बात करेंगा मेरे पास है औजीवा का फाइटो क्लेंज एड एंटी एक्ने फेस वाश और साथ में है इसका एंटी एक्ने सिरम जिसे हम रिव्यू भी करेंगे जल्दी से शुरू करते हैं अपना वीडियो पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें साथ में बैल आइकन भी दबादे ताकि जब भी मैं फिटनेस, ग्रूमिंग और हेल्स रिलेटर विडियो जालू आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों सबसे बहले बात करते हैं हमें पिंपल जैक ने आते क्यूं हैं जिस तरह से हम ल जब अलग अलग बैक्टीरिया बनते हैं यह जो टॉक्सिंज बन जाते हैं बाद में बलड के थ्ढूं यह श्रीर के अलग अलग यह जो बाहर ऐते हैं तो एक हिस्ता उन allá से हमें आते हैं दोस्तों तो यह बहुत ज़रूरी है हम एक ओवरल हेल्दी डाइट फॉलो करें है का वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है प्लीज फॉलो करें और यह इंपॉर्टन होता है दोस्तों ओवरॉल हेल्दी डाइट के साथ हम कुछ ऐसी चीज़े हैं जिसका हमें जाधा excessively savor नहीं करना जैसे कि जाधा sugary food हमें नहीं खाने होते से UP मैदे से बनी जादा चीज़े नहीं खानी होती जैसे मेगी वगरा हो गया लकोहल हो गया और cold rings वगरा हो गया इन चीजों के इस्तमाल करना होता जब ये चीज़े excessively हम इस्तमाल करते हैं तो हमारी बॉड़ी में हाम पहुचाती है, toxins बनते हैं और pimples भी बनते हैं, जब आप work out करते हो तो definitely आपकी बॉड़ी से जो toxins है वो बहार निकलते हैं, और जब toxins बहार निकलते हैं तो बॉड़ी अंदर से cleanse होती है, तो overall healthy diet follow करना और work out करना बहुत ज़रूरी है ताकि हम pimples और acne का शिकार ना हो सके, अगर मैं diet की बात करूँ तो मैंने already video बना रखा है, मैंने बोला है fruits, vegetable salads, हरी पतिता सबजियां, coconut water, overall water आपको ज़ादा लेना है ताकि body अंदर से स्वच रहे, cleanse रहे, ठीक है, दोस्तों क्या होता, बहुत सारे लोग अक्सर मुझसे सवाल करते हैं, सर जी कोई face wash बता दो, जो हमें हम लगा सकते हैं, सर कोई ऐसा serum बता दो, जो हम लगा सकते हैं, तो दोस्तों यहां पर review करता हूँ, सबसे पहले मैं जीवा का जो plant based है, phyto cleanse anti acne face serum, इसे review करते हैं दोस्तों, यह जो serum है, यह acne से fight करता है, आईए देखते हैं, इसमें कौन-कौन से ऐसे ingredients दा ले गए हैं, जो इसको ऐसा serum बनाते हैं, जो आपके acne से fight करता है, यह जो serum है दोस्तों, बहुत delicate और बहुत gentle है, यह reduce करता है inflammation को, जो आपके pimple की वज़ा से, जब आपके skin पे redness आती है, pimples आते हैं, तो उसकी inflammation को कम करता है, skin में strengthening देता है, यह skin को साफ तो करता है, उस पे जो inflammation होती है, उसे reduce करता है, जो breakouts होते हैं, उनको ठीक करता है, इसका जब मैं ingredient देखता हूँ दोस्तों, इसमें tea tree के extract दिये गए हैं, फिर cinnamon है, इसमें honey के extract दिये गए हैं, और इसमें कुछ तुलसी विगरा दिया गया है, यह बहुत ज़्यादा gentle serum है, और skin के लिए बहुत delicate है, यह inflammation reduce करता है, खास करके जो pimples वाली skin पे, जो आपको एक थोड़ी itching होती है, थोड़ी inflammation होती है, थोड़ी से redness आती है, तो उसको कम करता है यह, इसका reason यह है, दोस्तों, इसमें कुछ tea tree के extract दिये गए हैं, cinnamon है, honey के extract दिये गए हैं, जो आपकी skin के लिए काफी बहतर रहता है, अगर आपको pimples वगरा हैं, अगर आपको pimples हैं, तो I highly recommend आप इस serum का इस्तमाल जरूर करें, यह serum जो है oil free है, यह आपके pores को block नहीं करता है, और आपके acne से fight करता है, खास करके जो acne के बाद जो scars रह जाते हैं, उनको reduce करता है, इसका reason यह है, जो इसमें ingredients दिये गए हैं, जैसे के cinnamon हो गया, कुछ oils हो गया, neem extract हो गया, यह आपकी body में से या skin में से जो excessive sebum निकलता है, उसको reduce करता है, जब आपका sebum reduce होता है, environment की dust नहीं लगती तो आपके black head नहीं बनते, black head नहीं बनते तो आपके pimples भी नहीं बनते, फिर मैं देखता हूँ, इसमें tulsi के extract दिये गए हैं, aloe vera gel के extract दिये गए हैं, फिर इसमें tea tree oil दिया गया है, जो आपकी skin जो damage होती है, pimples के दोरान, उसको heal करने में मदद करते हैं, जब आपकी skin heal होती है, तो उसके जो निशान है, वो जादा गहरे नहीं बन पाते हैं, इ आपकी skin को nourish करेगा, heal करेगा, और जो आपकी inflammation हो रही है, pimple की वज़ा से वो भी ठीक कर देगा, वैसे तो ये हर skin वाले लगा सकते हैं, खास करके जनकी oily है, या combination skin है, उनके लिए बहतरीन रहते हैं, जब आप इसको लगाएंगे, ये skin आपकी पूरी तरह से इस oil को absorb कर ल अकसर अच्छे होते हैं आपकी skin के लिए, चाहे जैसी भी skin हो, चाहे वो damaged skin हो, या pigmentation वाली skin हो, tea tree एक अच्छा ingredient है, जो आपके face wash में होना चाहिए, अगर मैं अजीवा का ये plant-based face wash देखता हूं, दोस्तों, ये आपके skin पे जो acne है, उससे fight करता है, skin को थोड़ा सफा करता है, purify करता है, और जितने भी breakouts होते है, skin पे उसे हटाने में मदद करता है, और सबसे बड़ी बात क्या है, कि skin के pH level को balance करता है, ये face wash आपके pores को block नहीं करता है, easily dead cell को dissolve करता है, और ये fight करता है acne और acne scars से, अगर आपके skin damage है, redness है, pimples है, acne है, तो इसका इस्तमाल जरूर कर और जितने भी dead cell है, उसे हटाने में मदद करेगा, और आपके pimples है, उसे heal करने में मदद करेगा, इसका reason क्या है दोस्तों, इसमें अगर मैं ingredient देखता हूँ, cinnamon है, इसमें honey के कुछ अंच दिये गए है, नीम के अंच दिये गए है, कुछ oil दिये गए है, जो आपके pores को खोल दिये है, फिर इसमें tea tree oil दिया गया है, aloe vera gel के extract दिये गया है, जो आपके skin को purify करते है, ये सारी चीज़े जब blend हो जाती है, तो आपके skin को purify करती है, ये आपके skin पे no doubt blackheads तो remove करने में मदद करता ही है, साथ में ये inflammation है, उसे भी reduce करता है, मुझे एक सबसे बड़ी खास इरियाज होते हैं, sebum होता है, oil होता है, जिसको तरीके से साफ करना बहुत जरूरी है, अगर मैं इस face wash की बात करूँ तो इसमें cinnamon, neem और tea tree के एक stack दिये गया है, जो आपकी skin को purify करते हैं, जब आपकी skin purify होती है, साथ में आपकी inflammation को कम करता है, तो I highly recommend, अगर आपको pimples है तो आप ये औजीवा का phyto cleanse anti acne face wash और anti acne serum का इस्तमाल कर सकते हैं, और मुझे जरूर बताएं इसका performance आपको कैसे लगा, और कितने दिन में आपके pimples वगर ठीक हुएं, दोस्तों इस बात को हमेशा समझें, दो तरीके हैं pimples acne को ठीक करने के अंदरूनी रूप से और बाहरी दूप से आप पहली बार वीडियो बना रहा हूं, बहुत सारी लोग अक्सर पूसने, सर जी कोई face wash बता दो, हमें कोई सिरम बता दो, तो finally मैंने बता दिया है, इसमें सारी natural चीज़े दी गई हैं, चाहे वो cinnamon हो, honey हो, neem हो, tea tree हो, तो इन चीज़े वा इस्तमाल कीजिए, और एक healthy skin और glowing skin पा सकते हैं, तो मैंने क्या बता है, आपको overall healthy diet follow करनी है, make sure अपनी diet में आप daily product हो गया, sugar हो गया, alcohol हो गया, इसका सेवन बिल्कुल कम कर दें या खतम ही कर दें, work out करना बहुत जरूरी है, जब work out करते हैं तो body से excessive toxins जो होते हैं बाहर निकलते हैं, और बाहर Instagram पर आजाओ, Friday को रात को आठ बजे मैं लाइव आता हूँ, Sunday को मैं YouTube पे एक बजे लाइव आता हूँ, आप मुसे लाइव बात कर सकते हैं, कोई अगर मुझे support करना चाहता है, तो मेरा join का button है, आप मेरे member बन सकते हैं, उसका फायदा ये होगा, आपको हर सवाल का जवाब आप तो मिलेगा ही, जब आप comment करोगे, Sunday को मैं आपको live लेके बाद भी कर सकता हूँ, ठीक है, और मेरा Cyrus Vira vlogging channel है, subscribe करें, मैंने काफी सारे vlogs बनाया है, प्लीज देखें, अपने comment ज़रूर छोड़ें, और जब भी आप video देखते हैं, make sure आप subscribe ज़रूर करा करें, जब आप subscribe करते हैं, मज़ा आता है, motivation मिलती है, और खास करके हमारे 1 million subscribers होने वाले हैं, मैं बहुत ज़्यादा excited हूँ, I wish के Christmas से पहले पहले हमारे 1 million हो जाएं, इस साल से पहले पहले, और उमीद करता हूँ, आपका दिन खुब सूरत रहेगा, और ये वीडियो आपको पसंद आएगा subscribe करना मत भूलिए, thank you so much for watching this video, बाकी औजीवा का ये जो serum है और face wash है, इनका link मैंने description box में दे दिया है, खरीदें और मुझे जरूर बताएं आपको इसका performance कैसे लगा, thank you so much for watching this video, keep growing, spread the love.